कोट के अंदर हंगामा करते वकील और वकीलों को दोड़ा कल लाठकें परसाती पुलिस और एक दूसरे पर कुर्सिया फेक्टी की ये तस्वीर है यूपी के गाजियाबाद जिले की जहां जुला जजज की कोट में सुनवाई के दौरान बवाल हो गया ऐसा बवाल की जजज और वकीलों में जड़ब तक हो गई दरसल पूरा मामला जुला जजज कोट का है जहां एक व्यक्ति की जमानत को लेकर सुनवाई चल रही थी वकील नाहर सिंग्यादव की मांग थी की व्यक्ति की जमानत अरजी दूसरे कोट में ट्रांसफर करती जाए इसी बाद पर उनकी जिला जजज अनिल कुपार से कहास्तुनी शुरू हुई विवाद इतना बढ़ गया कि जिला जजज डाई से उतर कर नीचे आ गए पहले थोड़ा गहमा गहमी हुई फिर मामला ज्यादा बढ़ गया जजज और वकीलों के बीच तीखी नों चुक हुई इसकी बाद जिला जजज ने फोन करके पुलिस और पीएसी बुला ली फिर क्या हुआ इसका वीडियो अप सोचल मीडिया पर वाइरल हो रहा है जुसमें पुलिस वाले वकीलों पर लाठिया बरसाते दिख रहे हैं एक पुलिस वाला कुर्सी उठाते वे भी दिख रहा है वकीलों का आरोप है कि जिला जजज कोर्टरूम में उन्हें चारू तरफ से दर्वाजा बंद करके पीटा गया जुसमें उन्हें काफी चोटे भी आई है वे इस पूरे मामले को लेकर वकील नहर सिंग्यादाव का कहना है कि जिला जजज अनिल कुमार ने मुझे धंकाया, गालियां दी वही एड्वोकेट सुशील कुमार ने बताया यगर लाटी चार्ज के दोशी अधिकारियों और पलिस करवियों के खिलाफ कारेवाई नहीं हुई तो आंदोरन करेगे बहरा, हंगामे के बाद वकीरों ने कचहरी की पलिस चौकी में तोड़ फोड की और कोट के बाहर धरनी पर बैटके हैं और अब वकील जजज के खिलाफ नारिबाजी कर रहे हैं वहीं जजजो ने दुर्व्यभार के खिलाफ अपना काम बंद कर दिया है बंजब केस्ट्री टीवी के लिए गाज़ाबाद से संजोय वत्तल की रिपोर्ट